साउथ फिल्मों के पांच सिक्वल्स आ रही है गेम बजाने इन फिल्मों से बदलेगा बॉक्स ओफिस का खेला पुश्पांस लेकर केजिएफ जैसे फिल्मों का सिक्वल आ रहा है बॉक्स ओफिस पर रूल करने क्योंकि पिछले कुछ सालों में साउथ की फिल्मों ने अंतारा को हिंदी पट्टी की डिमांड पर डब करकर रिलीज किया गया था यानि पूरा देश इस वक्त साउथ की फिल्मों को पसंद कर रहा है अब आने वाले समय में कुछ भौकाली साउथ पिक्चरों के सिक्वल आने के लिए तयार है यह सिक्वल बॉक्स ओफिस के अगस्त को रिलीज हो रही है इसमें अलू के साथ रश्मी का मंदाना भी लीड रोल में होंगी फाद फासिल विलन की भुमिका में दिखेंगे इसे डारेक्ट किया है सू कुमार ने उन्होंने ही पहले पार्ट का भी डारेक्शन किया था फिल्म को बड़े लेवल पर बना यात्रा पर बेजड थी अब ऐसा कहा जा रहा है कि यात्रा टू में ममूटी वाइसर के बेटे जग मोहम डेडी की भूमिका में होंगे फिल्म आठ फरवरी को रिलीज होने वाली है इंडियन टू इंडियन का पहला पार्ट 1996 में आए था इसके 27 साल बाद इसका दूसरा प गई है इसलिए इसे दो हिस्सों में रिलीज किया जाएगा पहला पार्ट अप्रेल में आने की पॉसिबलिटी है कांतारा चैप्टर वान कांतारा की पहले पार्ट जब आई पूरे देश मिछा गई रिशब शेटी इसकी दूसरी पार्ट बनाने को मजबूर हो गए उन्ह कि अभी कोई ओफिशर अनॉंस्मेंट नहीं की गई है के जीएफ चाप्टर 3 के जीएफ एक ऐसी फिल्म रही है जिसने बाहु बली के बाद देश दुनिया में अपनी एक अलग पहचान बनाई है ये कन्नडा इंडस्ट्री में आई पहली पैन इंडिया फिल्म थी इसने यश को सूपर स्टार बना दिया था इसके दो पार्ट आ चुके हैं अब तीसरा पार्ट भी आना है ऐसा कहा जा रहा है कि इसकी शूटिंग इसी साल अक्टूबर में शुरू हो जाएगी फिल्म के अगले साल रिलीस होने की पॉसिबिलिटी जताई जा रही है बॉलीवोड की लेटेस्ट न्यूस, गॉसिप, फिल्म रिव्यूस, सॉंग रिव्यूस के लिए सब्सक्राइब करे हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलीवोड को and yes, don't forget to press the bell icon ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई information आप बिल्कुल भी मिसना कर पाएं